नमस्कार, मैं हूं दिव्या। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Inter की परीक्षा में अब तक 204 परीक्षार्थी निष्कासित। Bihar विधानसभा budget सत्र के दौरान होगी थ्री लेवल सुरक्षा। Bihar को पांच ट्रेनों की मिलेगी सौगात। Bihar सरकार ने floor test से पहले तीस हजार से अधिक पदों पर की भर्ती की घोषणा। अंडर 19 विश्व कप के फाइनल में भारत का ऑस्ट्रेलिया से मुकाबला। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Inter की परीक्षा में अब तक 204 परीक्षार्थी निष्कासित। Bihar बोर्ड Inter की परीक्षा जारी है। परीक्षा में अब तक 204 परीक्षार्थी निष्कासित हो चुके हैं। वहीं परीक्षा के नौवें दिन एक परीक्षार्थी कदाचार करते निष्कासित किया गया है। मालूम हो कि नौवें दिन पहली पाली में सोशियोलॉजी और अकाउंटेंसी की परीक्षा हुई, जबकि दूसरी पाली में security, beautician, tourism, retail management, electronics, automobile, telecom, IT आदि का एग्जाम हुआ है। Bihar बोर्ड ने पहले दिन इक्यावन, दूसरे दिन उनचालीस, तीसरे दिन पैंतालीस, चौथे दिन छब्बीस, पांचवें दिन बाईस, छठे दिन सत्रह, सातवें दिन दो, आठवें दिन चार और नौवें दिन तक एक परीक्षार्थी को निष्कासित किया है। पंद्रह सौ तेईस केंद्रों पर Inter की परीक्षा ली जा रही है। इसमें लाखों परीक्षार्थी शामिल हुए हैं। परीक्षा में कदाचार नहीं हो, इसके लिए सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। एग्जाम के दौरान पंद्रह सौ से अधिक पुलिस के जवानों को तैनात किया गया है। बारह फरवरी को परीक्षा का अंतिम दिन है। Bihar विधानसभा budget सत्र के दौरान होगी थ्री लेवल सुरक्षा। Bihar विधानसभा के budget सत्र के दौरान सुरक्षा व्यवस्था कड़ी होगी। यहाँ थ्री लेवल की तगड़ी सुरक्षा होगी। इसके अलावा विधानसभा के आसपास धारा एक सौ चौवालीस लागू रहेगी। यहाँ दंडाधिकारी व पुलिस बल की तैनाती की गई है। पटना अनुमंडल पदाधिकारी पुलिस अधीक्षक सचिवालय इस दौरान विधि व्यवस्था संभालेंगे। जिला कलेक्टर शीर्षत परेल ने सभी पुलिस अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिया है। साथ ही उन्होंने एसपी राजीव मिश्रा के साथ संयुक्त रूप से ब्रीफिंग की है। डीएम और एसपी ने कहा है कि यहाँ प्रोटोकॉल के मुताबिक तीन लेवल में सुरक्षा होगी। सीसीटीवी कैमरे से निगरानी रखी जाएगी। सभी पुलिस अधिकारी समय से अपने कर्तव्य स्थल पर उपस्थित होंगे। अनाधिकृत व्यक्ति को यहाँ प्रवेश नहीं दिया जाएगा। प्रवेश पत्र के साथ ही किसी व्यक्ति या वाहन को प्रवेश दिया जाएगा। Bihar को पांच ट्रेनों की मिलेगी सौगात। Bihar को पांच एक्सप्रेस ट्रेन की सौगात मिलेगी। पीएम मोदी इसे हरी झंडी दिखा सकते हैं। पूर्व मध्य रेल ने इसको लेकर पत्र भेजा था और पांच नए ट्रेनों की मांग की थी। इसे अब मंजूरी मिल गई है। इसके बाद राज्य में सैकड़ों यात्रियों को फायदा मिलने वाला है। लोगों की सुविधा के लिए रेलवे ने ये कदम उठाया है। फिलहाल ट्रेनों की शुरुआत और समय सारणी से संबंधित जानकारी सामने नहीं आई है, लेकिन जल्द ही ये जानकारी सामने आएगी। इन ट्रेनों की शुरुआत के बाद चंपारण और आसपास के इलाकों की रेलवे कनेक्टिविटी और बढ़िया हो जाएगी। दानापुर से जोगबनी, नरकटियागंज से गुनाहा, जोगबनी से सहरसा, जोगबनी से सिलीगुड़ी और रक्सौल से जोगबनी के बीच नई ट्रेन चलेगी। बारह फरवरी से होने वाले स्नातकोत्तर की एडमिशन प्रक्रिया हुई रद्द। बारह फरवरी से होने वाली मगध विश्वविद्यालय की एडमिशन प्रक्रिया को फिलहाल रद्द कर दिया गया है। यह अब ऑफलाइन की जगह ऑनलाइन होगी। आपको बता दें कि इसे विभागीय कानून से स्थगित किया गया है। वहीं अब इसके नए कार्यक्रम को जल्द जारी किया जाएगा।
मालूम हो कि मगध विश्वविद्यालय बोधगया और अन्य महाविद्यालय में स्नातकोत्तर की पढ़ाई होती है। 12 फरवरी से यहाँ नामांकन की प्रक्रिया शुरू होने वाली थी। अब नए सिरे से यहाँ ऑनलाइन नामांकन लिया जाएगा। इसकी तारीख की घोषणा बाद में की जाएगी। मगध विश्वविद्यालय के प्रोफेसर ब्रजेश कुमार राय ने इस संबंध में जानकारी साझा की है। उन्होंने बताया कि अपरिहार्य कारणों से 12 फरवरी से शुरू होने वाली प्रक्रिया को रद्द किया गया है। इसके लिए ऑनलाइन प्रक्रिया की व्यवस्था की जाएगी। Bihar में एक अधिकारी के जुनून ने बदली कई स्कूलों की तस्वीर। Bihar के बक्सर के एक अधिकारी के जुनून ने दर्जनों स्कूलों की तस्वीर बदल दी है। यशोवर्धन पाठक केंद्रीय राजस्व सेवा के अधिकारी हैं। ये कस्टम आयुक्त के पद पर कार्यरत हैं। इनकी कोशिशों से कई स्कूलों का विकास हुआ है। यहाँ पेयजल के साथ शौचालय की स्थिति बेहतर हुई है। स्कूलों का रंग रोगन भी हुआ है। इस अधिकारी के कारण स्कूलों की व्यवस्था में सुधार देखने को मिला है। शिक्षकों के लिए इन्होंने बेहतरीन कुर्सियों की व्यवस्था की है। साथ ही स्टाफ के लिए पहले से बेहतर रूम है। स्कूलों की बेहतर व्यवस्था के बाद छात्र व छात्राओं से लेकर शिक्षक तक खुश हैं। पाठक के अनुसार स्कूल के साथ ही किसी भी कार्यस्थल का माहौल ऐसा होना चाहिए जहां किसी को भी आने के बाद जाने का मन नहीं करे। स्कूलों का ढांचा और सुंदर होना चाहिए। आपको बता दें कि यहाँ गांव में स्कूलों में शौचालय की कमी से पहले कई लड़कियां स्कूल नहीं आती थी, लेकिन अब कई छात्राओं का जीवन बदल गया है। Bihar सरकार ने floor test से पहले तीस हजार से अधिक पदों पर की भर्ती की घोषणा। Bihar में नौकरी की तलाश कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। Bihar सरकार ने अलग अलग विभागों में तीस हजार पाँच सौ सैंतालीस पदों की मंजूरी दी है। Bihar के उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने इसकी जानकारी दी है। दरअसल सम्राट चौधरी ने कुछ दिनों पहले भी इसकी घोषणा की है कि उनकी सरकार ने Bihar में चौरानवे लाख लोगों को नौकरी देने का लक्ष्य रखा है। इसके दिशा में सरकार काम कर रही है। Bihar ने floor test से पहले बड़ा ऐलान किया है। मालूम हो कि फिलहाल गृह विभाग, मंत्रिमंडल सचिवालय, पशु मत्स्य संसाधन, पिछड़ा एवं अति पिछड़ा कल्याण, कृषि विभाग, वित्त विभाग, लोक स्वास्थ्य वित्त विभाग, पंचायती राज, शिक्षा विभाग आदि में बहाली निकाली गई है। इसमें सबसे अधिक पच्चीस हजार तीन सौ छियासी पदों पर शिक्षा विभाग में बहाली होने वाली है। वहीं वित्त और पथ निर्माण विभाग में एक एक बहाली है। Bihar में फाइलेरिया की दवा खाने से 500 से ज्यादा बच्चे बीमार। Bihar में फाइलेरिया की दवा खाने से 500 से ज्यादा बच्चे बीमार हो गए हैं। सर दर्द और पेट दर्द की शिकायत के बाद बच्चों को अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। यहीं कई बच्चे बेहोश भी हो गए थे। हालांकि फिलहाल बताया जाता है कि ये सभी बच्चे ठीक हैं। Bihar में फाइलेरिया उन्मूलन कार्यक्रम के तहत बच्चों को दवा खिलाई गई थी। वहीं स्वास्थ्य विभाग ने कहा है कि ये दवा बिल्कुल सुरक्षित है, घबराने की जरूरत नहीं है। दवा खाने के बाद माइक्रोफाइलेरिया नष्ट किया जाता है, इस कारण इस तरह के लक्षण सामने आ सकते हैं। वहीं बच्चों की तबीयत बिगड़ने के बाद अफरा तफरी का माहौल हो गया था। आनन फानन में बच्चों को अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती करवाया गया। बताया जाता है कि अभी सभी बच्चों की तबीयत ठीक है।
Samastipur में 400 कार्टन विदेशी शराब बरामद। यह उत्पाद की मदद से पेट्रोल पंप की लॉरी से 400 कार्टन शराब बरामद किए गए हैं। इस दौरान पुलिस ने दो तस्करों को भी गिरफ्तार किया है। गुप्त सूचना के आधार पर सीआईडी और उत्पाद विभाग ने ये कार्रवाई की है। बताया जाता है कि ये शराब 35 लाख रुपए की कीमत की है। पुलिस को जानकारी मिली थी कि यहाँ शराब को छिपाकर लाया जा रहा था। शक के आधार पर पुलिस ने लॉरी की तलाशी ली थी। इसके अंदर शराब का कार्टन मिला है। इसके बाद पुलिस ने चालक और खलासी को तुरंत गिरफ्तार कर लिया। इधर टैंक व लॉरी को मुसरी घरारी थाने में रखा गया है। थाना अध्यक्ष फैजुल अंसारी ने भी बताया है कि गुप्त सूचना के आधार पर यह कार्रवाई की है और पुलिस बरामद शराब का मिलान कर रही है। वहीं इस मामले में प्राथमिकी भी दर्ज की जाएगी। kk pathak के आदेश के खिलाफ शिक्षकों ने किया प्रदर्शन। पटना में kk pathak के आदेश के खिलाफ नियोजित शिक्षकों ने प्रदर्शन किया है। इन्होंने मसाल जुलूस निकाला और तेरह फरवरी को विधानसभा के घेराव करने का ऐलान किया है। इन्होंने शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के आदेश को वापस लेने की चेतावनी दी है। नियोजित शिक्षकों की तीन परीक्षा लेने का ये विरोध हो रहा है। वहीं बता दें कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव की ओर से पहले कहा गया था कि पांच बार परीक्षा लेने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन नियोजित शिक्षक आक्रोशित है। इन्होंने विधानसभा का घेराव करने की चेतावनी दी है। साथ ही इन्होंने बजट सत्र के दौरान हंगामा करने की बात कही है। इसी बीच इन्होंने मसाल जुलूस निकालकर सरकार को चेतावनी दी है। साथ ही आंदोलन को जारी रखने की बात कही है। नियोजित शिक्षकों ने सरकार से राज्यकर्मी का दर्जा देने की मांग की है। पूर्व शिक्षक Ashok Chaudhary का फेसबुक हैक। जदयू नेता Ashok Chaudhary का फेसबुक अकाउंट हैक कर लिया गया है। साइबर साथियों ने इनके नाम से बारह हजार रुपए की मांग भी की थी। पूर्व मंत्री Ashok Chaudhary को इस बात की जानकारी मिलते ही उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर इसकी जानकारी दी है। उन्होंने एक्स पर लिखा है कि प्रिय साथियों, आप सभी को सूचना देना है कि मेरा फेसबुक अकाउंट से मेरा डीपी लेकर किसी ने एक फेसबुक अकाउंट बना लिया है। पूर्व मंत्री ने सभी से आग्रह किया है कि इस फर्जी अकाउंट की रिपोर्ट करें, साथ ही इसके फेड रिक्वेस्ट को स्वीकार नहीं करे। किसी भी व्यक्ति की ओर से अगर कोई आर्थिक सहायता या किसी भी तरह की सहायता मांगी जाए तो पूर्व मंत्री ने उनसे जरूर संपर्क करने की बात कही है। वहीं कई लोगों ने साइबर साथियों से संपर्क करने की कोशिश की है। आपको बता दें कि साइबर साथी ठगी का अलग अलग तरीका ढूंढ रहे हैं। वो कई तरीकों से लोगों को अपना शिकार बना रहे हैं। floor test से पहले तेजस्वी आवास पर रहेंगे राजद विधायक। 12 फरवरी को नई सरकार का floor test है। इससे पहले राजद के विधायक तेजस्वी आवास पर ही रहेंगे। सभी विधायकों ने अपने घरों से कपड़ा व सूटकेस को मंगवा लिया है। इनके मनोरंजन का खास ख्याल रखा गया है। तेजस्वी यादव के आवास के अंदर गिटार भी मंगवाया गया है। राजद नेता मनोज झा ने जानकारी दी है कि सभी विधायक यहाँ अंतराक्षरी खेल रहे हैं। बारह दिन का कैलेंडर का आम दिन है। हमारे और महागठबंधन दल के तमाम विधायकों ने अपनी इच्छा जताई है कि वह अड़तालीस घंटे तक यहीं रहना चाहते हैं। इस दौरान वह कई बातों पर चर्चा करेंगे। मनोज झा ने कहा है कि हमारे तमाम विधायक हमारे पास हैं। जदयू के यहाँ भोज में लोग नहीं पहुंचे। राजद में कोई डर नहीं है। एनडीए अपनी चिंता करे। इधर राजद विधायकों पर जदयू के प्रवक्ता नीरज कुमार ने कहा है कि जो डर गया वह मर गया। उन्होंने पहले ही मान लिया है कि बारह फरवरी को एनडीए की जीत होगी।
Bihar में जदयू ने बुलाई विधायक दल की बैठक। Bihar में जदयू ने विधायक दल की बैठक बुलाई है। साथ ही पार्टी ने व्हिप जारी किया है। आपको बता दें कि 12 फरवरी को एनडीए सरकार का विश्वास मत हासिल करना है। इस दौरान सभी विधायकों को विधानसभा में मौजूद रहने को कहा गया है। पिछले दो दिनों में जदयू के तमाम विधायक पटना में हैं। floor test को लेकर सभी पार्टी अलर्ट मोड पर है। बीजेपी के विधायक गया में है तो राजद के सभी विधायक floor test होने से पहले तेजस्वी आवास में रहेंगे। विजय चौधरी के आवास पर जदयू के विधायकों की बैठक होगी। इससे पहले मंत्री श्रवण कुमार के आवास पर जदयू के विधायक भोज में शामिल हुए थे। इस भोज में थोड़ी देर से सीएम नीतीश कुमार भी शामिल हुए थे। राजद सांसद मनोज झा का बयान, हमें कोई डर नहीं, floor test से पहले आरजेडी के विधायक तेजस्वी आवास में रहेंगे। इसको लेकर आरजेडी से सांसद मनोज झा ने कहा है कि हमें किसी का डर नहीं है, विपक्ष दल तक ये बात पहुंच जाए कि हम जिंदाबाद थे, जिंदाबाद हैं और जिंदाबाद रहेंगे। मनोज झा ने कहा है कि खेल सत्ता पक्ष के लोगों ने शुरू किया है और खत्म हम करेंगे। मनोज झा ने राजद विधायकों को तेजस्वी आवास में नजरबंद करने की बात को खारिज किया है। उन्होंने कहा कि अपनी इच्छा से तेजस्वी आवास में है। इधर राजद के विधायक भाई इधर राजद के विधायक भाई वीरेंद्र ने कहा है कि राज को राज ही रहने दीजिए, हम इस राज को 12 फरवरी को खोलेंगे। पूर्व मंत्री सुरेंद्र यादव ने भी राजद की एकजुटता का दावा किया है। इधर विधायक सुदय यादव ने कहा कि तेजस्वी यादव जीतने के लिए ही है। राजद प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने कहा है कि बारह फरवरी को असली खेल होगा। floor test से पहले बोधगया में रहेंगे बीजेपी विधायक। Bihar में नई सरकार का floor test होने वाला है। इससे पहले भाजपा के विधायकों की रात बोधगया के होटल में कटेगी। यहां दो दिवसीय प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया गया है। पार्टी के विधान पार्षदों और विधायकों ने एकजुटता दिखाई है। उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने कहा है कि यहाँ सभी विधायक पहुंच चुके हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सोमवार को विधानसभा में विश्वास मत पेश करेंगे। इससे पहले भाजपा के विधायकों के लिए गया में प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया गया है। यहाँ विधायकों के लिए पूरी व्यवस्था की गई है। यहाँ से ये सीधा बहुमत परीक्षण में शामिल होने के लिए विधानमंडल पहुंचेंगे। शिविर के लिए बोधगया के पंद्रह अलग अलग होटल में विधायकों के रहने की व्यवस्था है। मंत्री डॉक्टर प्रेम कुमार ने कहा है कि कांग्रेस टूटने के कगार पर है। मंगल पांडे ने कहा है कि जो खेला होने की बात कर रहे थे वो खुद अपनी पार्टी को बचाने में लगे हुए हैं। वहीं भाजपा के प्रवक्ता प्रभाकर कुमार मिश्रा ने कहा है कि सोमवार को होने वाला floor test बस एक औपचारिकता है। महागठबंधन के विधायक कितने दिनों तक असंतुष्ट विधायकों को बांध कर रख सकेंगे। अंडर 19 विश्व कप के फाइनल में भारत का ऑस्ट्रेलिया से मुकाबला। अंडर 19 विश्व कप के फाइनल में इंडिया का ऑस्ट्रेलिया से मुकाबला है। विश्व टेस्ट चैंपियनशिप और विश्व कप के बाद आठ महीने में ये तीसरी बार है जब इंडिया का ऑस्ट्रेलिया से मुकाबला हो रहा है। वहीं अंडर 19 विश्व कप में भारत लगातार पांचवी बार फाइनल में पहुंचा है। मालूम हो कि इस मुकाबले में सभी नजर भारत के चार खिलाड़ियों पर है। इन्होंने काफी अच्छा प्रदर्शन किया है। इनमें उदय सहारन, सचिन धास, मुशीर खान और सौम्य पांडे शामिल है। सौम्य शुरुआत से ही भारत टीम के लिए अच्छा खेले हैं। इन्होंने विश्व कप में अब तक तीन विकेट अपने नाम किए हैं। वहीं मुशीर ने न्यूजीलैंड के खिलाफ शतक लगाया था। तीन पारियों में ये इनका दूसरा शतक था। इससे पहले इन्होंने आयरलैंड के खिलाफ शतक जड़ा था। इधर सहारन ने इस मैच में सबसे अधिक रन बनाए हैं, जबकि सचिन धास की अर्धशतकीय पारी के कारण भारत वर्ल्ड कप के फाइनल में है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है सुकुमार सिंह बादल, आरपी यादव, राजकिशोर महतो, विजय कुमार दास, छोटू राजा, पुष्पक कुमार, रंजीत मिश्रा, बाबूलाल मरांडी, कृष्णा यादव, गौरव यादव, गोनर शर्मा, संघर्ष कुमार, रितेश कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, होने वाले floor test में आपको किस गठबंधन का पलड़ा भारी लग रहा है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।